नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज बात करेंगे दुनिया के सबसे बड़े क्रिकेट स्टेडियम मोटेरा के बारे में और मोटेरा स्टेडियम की जो है क्या क्या खासियतें हैं जो इसे अन्य स्टेडियमों से जो है अलग बनाती है। तो दोस्तों बिना किसी देरी के वीडियो की शुरुआत करते हैं। दुनिया के सबसे बड़े क्रिकेट स्टेडियम मोटेरा का उद्घाटन 24 फरवरी को राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद द्वारा जो है गृहमंत्री अमित शाह की उपस्थिति में किया जाएगा। अहमदाबाद में साबरमती के निकट बने मोटेरा स्टेडियम ने दुनिया की अब तक के सबसे बड़े ऑस्ट्रेलिया के मेलबर्न स्टेडियम को भी पछाड़ दिया है। इसी के साथ दुनिया के सबसे बड़ी सरदार पटेल की प्रतिमा स्टैचू ऑफ यूनिटी के बाद अब सबसे बड़े स्टेडियम होने का गौरव भी जो है गुजरात राज्य को जो है मिल चुका है। अहमदाबाद के मोटेरा स्टेडियम में 24 फरवरी से भारत और इंग्लैंड के बीच सीरीज का जो है तीसरा टेस्ट मैच खेला जाएगा, जो डे नाइट टेस्ट मैच होगा। साल 2014 के बाद जो है इस मैदान पर जो है पहला इंटरनेशनल मैच खेला जाएगा। तो दोस्तों अब बात करते हैं मोटेरा स्टेडियम की कुछ खासियतें जो इसे अन्य स्टेडियमों से जो है अलग बनाती है। पहली खासियत, मेलबर्न क्रिकेट स्टेडियम में जो है दर्शकों की बैठने की क्षमता जो है एक लाख है, लेकिन अब अहमदाबाद के मोटेरा स्टेडियम में दर्शक बैठने की जो क्षमता है वो एक लाख दस हज़ार है। यह स्टेडियम तिरसठ एकड़ में फैला है, जिसमें तीन एंट्री गेट्स हैं। दूसरी खासियत है इसकी, विश्व के सबसे बड़े स्टेडियम में जो है तीन प्रैक्टिस ग्राउंड, क्लब हाउस और ओलंपिक साइज स्विमिंग पूल और एक इंडोर क्रिकेट एकेडमी भी बनाई गई है। तीसरी खासियत, स्टेडियम का जो स्ट्रक्चर ऐसा है कि जब भी कोई खिलाड़ी बाउंड्री मारे तो स्टेडियम में बैठने वाला हर क्रिकेट प्रेमी जो है उस बाउंड्री को जो है देख पाए। चौथी खासियत, यह दुनिया में एकमात्र स्टेडियम है जिसमें अभ्यास और सेंटर पिच के लिए जो है एक ही मिट्टी का इस्तेमाल किया गया है। यहाँ बेहतर दृश्यता और परछाई को दूर करने के लिए जो पूरी गोलाकार छत पर जो है एलईडी लाइट लगी है। पांचवी खासियत है इसकी, दुनिया के सबसे बड़े क्रिकेट स्टेडियम में जो ग्यारह सेंटर पिच है। यह दुनिया में जो है एकमात्र स्टेडियम है जिसमें मुख्य मैदान पर जो है ग्यारह सेंटर पिच है। छठी खासियत है, यह दुनिया का पहला क्रिकेट स्टेडियम है जिसमें जिम सहित जो चार विश्व स्तरीय जो है ड्रेसिंग रूम भी है। मोटेरा क्रिकेट स्टेडियम में घास के नीचे जो है रेत का इस्तेमाल किया गया है, जिसकी मदद से भारी बारिश के बावजूद भी मैच कुछ ही घंटे में दोबारा शुरू किया जा सकता है। और कार और स्कूटर की पार्किंग व्यवस्था की गई है, जिसमें चार हज़ार कार और दस हज़ार दो पहिया वाहन की जो है पार्किंग की व्यवस्था भी है। स्टेडियम के पास जो मेट्रो लाइन भी लाई गई है। और मोटेरा क्रिकेट स्टेडियम की जो है कुछ उपलब्धियां और यादगार लम्हे भी हैं। पहला, सुनील गावस्कर ने जो है अपने दस हज़ार टेस्ट रन जो है इसी मैदान में पूरे किए थे। दूसरा जो है कपिल देव ने अपना चार सौ बत्तीसवां टेस्ट विकेट जो है इसी मैदान पर लिया था। तीसरा जो है सचिन तेंदुलकर ने जो है टेस्ट क्रिकेट का अपना पहला दोहरा शतक जो है इसी मैदान पर जड़ा था। और ए बी डिविलियर्स ने जो है अपना भारत के खिलाफ जो है टेस्ट में जो है अपना पहला दोहरा शतक भी जो है इसी मैदान पर जड़ा था। तो दोस्तों ये थे मोटेरा स्टेडियम की कुछ खासियतें और कुछ यादगार लम्हे। दोस्तों आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी और आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद दोस्तों।